एक वाईफाई नेटवर्क के साथ कनेक्टेड है एंड पीछे जो लैपटॉप है वहाँ से मैं DeAuthentication packets को इंजेक्ट करूँगा और ये जो फ़ोन है ये देखिए वाईफाई नेटवर्क से डिस्कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पे पहले मैंने सिर्फ पाँच ही पैकेट को इंजेक्ट किया था, यहाँ पे मैंने पचास पैकेट को इंजेक्ट किया है, लेकिन फिर भी यहाँ पे देखिए जो मोबाइल फ़ोन का जो वाईफाई कनेक्शन है वो अनअफेक्टेड है। दोस्तों मैंने जितना देखा आप लोग वाईफाई नेटवर्क हैकिंग को लेके, मतलब वाईफाई नेटवर्क का जो पासवर्ड है उसके हैकिंग को लेके काफ़ी ज़्यादा क्यूरियस एंड इंटरेस्टेड हैं। लेकिन आप अगर एक वाईफाई नेटवर्क के ओनर हैं, मतलब आपके घर में कोई वाईफाई नेटवर्क है या फिर आपके ऑफिस में कोई वाईफाई नेटवर्क है, उस केस में अगर कोई आपके वाईफाई नेटवर्क उसका पासवर्ड आपको उसने क्रैक कर लिया है एंड आपके वाईफाई नेटवर्क की मदद से वो इंटरनेट को एक्सेस कर रहा है, सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से वो तो भी कोई वो कोई बड़ा डील नहीं है। लेकिन अगर कोई अनऑथराइज्ड वे में आपके वाईफाई नेटवर्क में घुस के आपके डिवाइसेस को वो स्कैन कर रहा है, आपका नेटवर्क ट्रैफिक वो मॉनिटर कर रहा है, वो मैन इन द मिडल को कर सकता है या फिर वो कोई मालवेयर या फिर रैंसमवेयर को आपके डिवाइसेस में डाल सकता है, काफ़ी सारी चीज़ें वो कर सकता है, वो काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर सकता है आपका। एंड ऑब्वियसली आप अगर प्रिवेंशन मेथड्स आप सीखने जाएंगे तो जो ट्रेडिशनल हैकिंग मेथड्स है उनके बारे में भी आप लोगों को पता होना चाहिए, तो वो मेथड्स भी मैं यहाँ पे आप लोगों को बताऊंगा। एंड जो एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल के तौर पे कुछ चीज़ें मैं आप लोगों को यहाँ पे डेमोन्स्ट्रेट करके भी बताऊंगा, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे मैं WPA टाइप के जो वाईफाई नेटवर्क्स हैं उनके, उनको आप कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं उनके बारे में मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे WPA में इसलिए मैंने सिलेक्ट किया है क्योंकि आज के डेट में जो मैक्सिमम राउटर्स हैं वहाँ पे WPA, WPA2, WPA3 का सपोर्ट मिल जाता है और ये जो है ये सबसे ज़्यादा सिक्योर टाइप का वाईफाई नेटवर्क है आज के डेट में, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि information security, cyber security, data security, ये जो चीज़ें हैं ये सबके लिए इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पे इन सारी चीज़ों को इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको जानना पड़ेगा जो hackers हैं वो कैसे चीज़ों को करते हैं, मतलब जो हैकिंग है वो कैसे किया जाता है। एंड यहाँ पे मैं जो भी इंफॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ ये सारा आपका जो नॉलेज है cybersecurity का या फिर ethical hacking का, उसको बढ़ाना ही इस वीडियो का मकसद है। एंड यहाँ पे भी मैं जो भी चीज़ें मैं डेमोन्स्ट्रेट करने वाला हूँ ये सारी चीज़ें मैं अपने डिवाइसेस की मदद से ही मैं करने वाला हूँ। तो आप भी जब इन चीज़ों को प्रैक्टिस करेंगे अपने डिवाइसेस की मदद से ही आप इनको प्रैक्टिस कीजिए। ओके, तो यहाँ पे वाईफाई नेटवर्क जो हैं दोस्तों वो सारे मतलब इतने इजीली एक्सेसिबल हैं क्योंकि ये ओवर द एयर जो है सिग्नल्स ट्रांसफ़र होते हैं। तो आप कोई भी सिग्नल के रेंज में आएगा तो वो आराम से वाईफाई नेटवर्क को एक्सेस कर सकता है। तो जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा वाईफाई नेटवर्क्स दो तरह के होते हैं, वो एक ओपन नेटवर्क होता है एंड दूसरा जो पासवर्ड प्रोटेक्टेड नेटवर्क होते हैं। तो ओपन नेटवर्क जो है उसमें कोई भी प्रोटेक्शन नहीं है, वो ओपन है, वो कोई भी उसको एक्सेस कर सकता है। लेकिन जो पासवर्ड प्रोटेक्टेड नेटवर्क्स हैं उनमें काफ़ी सारे टाइप्स हैं। उनमें से जो मेजर दो टाइप्स हैं वो है एक डब्ल्यू ई पी एंड दूसरा वाला जो है W P A W P A two, आज के डेट में डब्ल्यू पी ए थ्री भी आ चुका है, ठीक है। तो इन्हीं के बारे में अभी डिटेल में हम लोग जानेंगे। एंड बीच में मैं ये भी बताना चाहूँगा, ये जो स्लाइड्स हैं यहाँ पे जो भी इंफॉर्मेशन मैं आप लोगों को शेयर कर रहा हूँ, तो यहाँ पे ये जो साइड में देखिए जो सोर्स है, ये जो इन्फॉर्मेशन कहाँ से लिया गया है, ये सोर्स यहाँ पे है, वहाँ से भी आप इन, इन, इनको देख सकते हैं। एंड या ऑल्टरनेटिवली आप ये जो स्लाइड है इसका भी डाउनलोड लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे जो है डब्ल्यू ई पी जो है, डब्ल्यू ई पी आज के डेट में डब्ल्यू ई पी बहुत ही कम यूज़ होता है, लेकिन फिर भी बहुत सारे लोग इसको यूज़ करते हैं। लेकिन इसमें जो सिक्योरिटी का लेवल है वो बहुत ही लो है उसमें। तो इसका फुल फॉर्म है वायर्ड इक्विवेलेंट प्रिवेसी, मतलब जो वायर्ड नेटवर्क्स होते हैं उसके इक्विवेलेंट प्रिवेसी इसमें भी प्रोवाइड किए जाने का दावा किया गया है, लेकिन उसमें उतना ज़्यादा सिक्योरिटी नहीं है, उसना, उतना, उसमें उतना ज़्यादा प्रोटेक्शन भी नहीं है। और ये I triple E eight O eight O two dot eleven जो स्टैंडर्ड है उसको फॉलो करके इसको बनाया गया है। एंड ये जो है, ये जो स्टैंडर्ड है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वीडियो के नेक्स्ट पोर्शंस में इसके बारे में मैं काफ़ी ज़्यादा चीज़ें मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, तो ये जो है इसको आप मतलब नोट करके रखिए। तो यहाँ पे डब्ल्यू ई पी में भी दो टाइप का ऑथेंटिकेशन सिस्टम यूज़ होता है। एक है ओपन सिस्टम ऑथेंटिकेशन, जिसमें कुछ जो राउटर है, राउटर के अंदर कुछ पॉलिसीज़ को सेट किया जाता है, उनके अकॉर्डिंग जो स्टेशन है, मतलब जो क्लाइंट डिवाइसेस है वो उनका ऑथेंटिकेशन होता है। एंड दूसरा है शेयर्ड की ऑथेंटिकेशन। शेयर्ड की ऑथेंटिकेशन में क्या होता है, यहाँ पे कुछ एल्गोरिदम यूज़ किया जाता है, उन जिनके मदद से जो क्लाइंट डिवाइस है एंड जो राउटर या फिर जो भी एक्सेस पॉइंट है उसके साथ जो कम्युनिकेशन या फिर जो ऑथेंटिकेशन है वो उस एल्गोरिदम को फॉलो करके वो किया जाता है। ओके, तो नेक्स्ट है W P A. W P A जो है वो एक्चुअली उसका फुल फॉर्म है WiFi Protected Access. और यहाँ पे जो डब्ल्यू ई पी जो था, जो पिछला वाला जो सिस्टम था, उसमें जो भी प्रॉब्लम्स थे उनको फिक्स करके ये जो नया वाला प्रोटोकॉल है या फिर नया वाला जो सिस्टम है इसको डिज़ाइन किया गया है। और ये भी सेम 802.11 जो स्टैंडर्ड है उसको फॉलो करके ही बनाया गया है। लेकिन उसमें यहाँ पे जैसे कि आप एग्जांपल के तौर पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो इनिशियल वैल्यू है पहले 24 बिट का यूज़ किया जाता था, यहाँ पे उसको बढ़ा के 48 बिट का किया गया है। एंड यहाँ पे नीचे आप देखेंगे यहाँ पे डब्ल्यू पी ए में जो भी वीकनेसेस हैं वो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे जो पहला वाला जो है, ठीक है ना, the collision avoidance implementation can be broken, ये वाला, and it is vulnerable to denial of service attack, मतलब डी ओ एस जो अटैक्स हैं उनके उनमें ये वर्नरेबल है। तो ये जो दो चीज़ें हैं उनमें हम लोगों का कुछ मतलब करने के लायक कुछ है नहीं। लेकिन जो थर्ड वाला पॉइंट है प्री शेयर्ड की या फिर जो पास फ्रेज है वो।
हम लोग सेट कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर हम लोग कोई छोटा सा पासफ्रेज या फिर प्री शेयर्ड की सेट करेंगे एंड को, कोई सिंपल सा जहाँ पे सिर्फ नंबर्स को यूज़ किया जाएगा करके आप सेट करेंगे, या फिर बहुत ही कॉमन सा कोई वर्ड को यूज़ करके यूज़ कर उसको सेट करेंगे, तो उसको बहुत ही आसानी से क्रैक किया जा सकता है। तो यहाँ पे WPA टाइप का जो नेटवर्क है वहाँ पे 256 बिट का जो पासफ्रेज है उसको यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे ये जो पासफ्रेज है ये पूरा एनक्रिप्टेड फॉर्म में रहता है एंड यहाँ पे ये जो पासफ्रेज है ये नेटवर्क में मतलब ओवर द एयर हवा में से वो ट्रेवल होता है। तो बीच में अगर कोई हैकर या फिर कोई बंदा उस हैंडशेक को कैप्चर कर ले तो वो जो अलग अलग टाइप के सॉफ्टवेयर्स हैं, सॉफ्टवेयर्स की मदद से उस हैश को क्रैक कर सकता है। हैश का जो पासवर्ड है उसको गेस करके वो निकाल सकता है अगर वहाँ पे कोई सिंपल सा पासवर्ड सेट किया गया है या फिर छोटा सा पासवर्ड सेट किया गया है। तो यहाँ पे हैशकैट जो है, हैशकैट की मदद से इसको बहुत ही आराम से किया जा सकता है। एंड अगर जो हैकर है उसके पास अच्छा सा जीपीयू है या फिर जो क्लाउड बेस्ड सर्विस भी है, उनके मदद से इसको बहुत ही जल्दी बहुत ही आसानी से जो हैश है उसको क्रैक किया जा सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए हैशकैट वाला जो कमांड है यहाँ पे इसके साथ देखिए डैश डी वाला जो ऑप्शन है इसका मतलब है डिवाइस आईडी, मतलब जीपीयू आईडी वन है। मेथड डैश एम डाल के ये जो है ये है एक्चुअली जो मतलब मेथड मतलब कौन से टाइप के अटैक के लिए है, ये WPA2 के लिए ये वाला नंबर है। एंड डैश ई डाल के अटैक टाइप ये ब्रूट फोर्स के लिए नंबर थ्री है। एंड ये जो dot handshake dot T X T file है इसके अंदर जो कैप्चर किया हुआ हैंडशेक है वो है इसके अंदर। एंड ये जो पैटर्न है इसका मतलब है ये न्यूमेरिक वैल्यूज़ के साथ इसको ट्राई करेगा क्रैक करने के लिए, एट डिजिट का न्यूमेरिक वैल्यूज के साथ। तो यहाँ पे एंटर में प्रेस करने के बाद ये देखिए ये स्टार्ट हो चुका है। तो ये अभी कुछ देर के बाद तो यहाँ पे आप देखेंगे तो ये nine minute twenty eight seconds के बाद इसने पासवर्ड को निकाल लिया है। एंड ये है पासवर्ड। एंड ये जो पासवर्ड है ये एक्चुअली डिफ़ॉल्ट पासवर्ड है, राउटर के फैक्ट्री सेटिंग के अंदर जो पासवर्ड रहता है। यहाँ पे जैसे कि राउटर के बैक साइड में ये पासवर्ड मेंशन भी है, ठीक है। तो इसका सोल्यूशन एक ही है, आपको एक बहुत ही तगड़ा सा एक स्ट्रॉन्ग सा एक पासवर्ड आपको यूज़ करना है। तो जैसे कि पिछले स्लाइड में मैंने आप लोगों को बताया था जो हैंडशेक है उसको कैप्चर करने के बाद उसको क्रैक किया जा सकता है। तो हैंडशेक को कैप्चर करने के लिए कुछ स्पेशल टाइप के सॉफ्टवेयर्स हैं एंड कुछ हार्डवेयर है। हार्डवेयर मतलब वो कुछ नहीं है, मतलब एक वाईफाई एडॉप्टर है जो कि थोड़ा मतलब जो monitoring mode and WiFi injection supported कोई एक वाईफाई एडॉप्टर होना चाहिए। एंड कुछ एक सॉफ्टवेयर्स हैं जो काली लिनक्स के अंदर प्री इंस्टॉल्ड आते हैं या फिर कोई भी लिनक्स डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर कोई भी उसको यूज इंस्टॉल कर सकता है। तो यहाँ पे जो Monitor mode and WiFi injection वाले जो एडोप्टर्स हैं वो आज के डेट में जो लैपटॉप्स आते हैं मोस्ट लैपटॉप्स में जो इनबिल्ट वाईफाई एडोप्टर है उसमें वो सपोर्टेड रहता है, ठीक है। एंड जो हैकर है वो अगर अपने काली नेट हंटर स्मार्टफोन के साथ उसको यूज़ करना चाहता है तो वो एक्सटर्नल यूएसबी एडोप्टर को खरीद के भी उसको यूज़ कर सकता है एंड लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप के साथ भी, भी आराम से उसको यूज़ किया जा सकता है। तो यहाँ पे जो एक्सटर्नल यूएसबी एडोप्टर्स के बारे में बताया था, तो यहाँ पे ये जो वाइट वाला है ये एक 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का है एंड जो ब्लैक वाला है ये डुअल बैंड यानी 5 एंड 2.4 दोनों बैंड को यहाँ पे ये सपोर्ट करते हैं। तो इनको अगर नेट हंटर के साथ यूज़ करना है तो यहाँ पे ये जो यूएसबी ओटीजी एडोप्टर है उसके साथ मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर लिया है एंड अभी इसको फ़ोन के साथ कनेक्ट करके इसको नेट हंटर के साथ आराम से यूज़ किया जा सकता है। Android phone and Kali net hunter के मदद से WiFi hacking कितने हद तक पॉसिबल है उसके ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, उस वीडियो का लिंक आप लोगों को ऊपर कार्ड में मिल जाएगा, ठीक है। तो उसके मदद से वो अगर हैंडशेक को कैप्चर कर ले तो वो उसके बाद वो अपने घर में बैठ के उसको कहीं पे भी बैठ के उसको क्रैक कर सकता है। एंड यहाँ पे ये जो प्रोसेस है इसमें जो और एक इम्पोर्टेंट स्टेप है वो है डी ऑथेंटिकेशन। डी ऑथेंटिकेशन से क्या होता है, मान लीजिए किसी एक्सेस पॉइंट के साथ पाँच डिवाइसेस कनेक्टेड है, उनमें से किसी भी डिवाइस को रिमोटली पैकेट को इंजेक्ट करके नेटवर्क को मैनिपुलेट करके एक कोई भी एक सिलेक्टेड डिवाइस को मतलब क्लाइंट डिवाइस को उस एक्सेस पॉइंट से डिस्कनेक्ट किया जा सकता है। ये एक्चुअली WPA2 जो प्रोटोकॉल है उसमें फ्लॉ है, उसमें प्रॉब्लम है, उस फ्लॉ को यूज़ करके ये जो है इस चीज़ को किया जा सकता है। मतलब ये सुनने में किसी मतलब मैजिक की तरह लगता है, लेकिन ये होता है, ये पॉसिबल है WPA2 नेटवर्क में ये पॉसिबल होता है। तो ये जो डी ऑथेंटिकेशन जो स्टेप है इसको रोका जा सकता है, ठीक है। इसको अगर हम लोग रोक लें तो कोई हमारे जो हैंडशेक है हमारे नेटवर्क में उसको कैप्चर करना वो हैकर के लिए बहुत ही मुश्किल हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे उसको कैसे रोका जा सकता है वो मैं अभी आप लोगों को नेक्स्ट बताऊंगा। ओके, तो यहाँ पे प्रोटेक्ट करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, देखिए जो सबसे बेसिक स्टेप्स हैं वहाँ पे देखिए आप अगर कोई राउटर या फिर कोई नेटवर्किंग डिवाइस को आप इंस्टॉल कर रहे हैं तो वहाँ पे जो सबसे पहला आप लोगों को करना है वो है जो default user name and password है उसको आपको चेंज करना है राउटर का, एज वेल एज जो वाईफाई नेटवर्क है उसमें भी एक डिफ़ॉल्ट जो एस एस I D रहता है मतलब वाईफाई नेटवर्क का नाम रहता है उसको चेंज करना है, साथ में जो डिफ़ॉल्ट पासवर्ड है उसको भी चेंज करना है, क्योंकि जो डिफ़ॉल्ट पासवर्ड होता है वो राउटर के पीछे भी लिखा रहता है या फिर राउटर का जो बॉक्स है उसमें लिखा रहता है। किसी किसी राउटर में वो डिफ़ॉल्ट रहता है, उसका जो मैनुअल है मैनुअल के अंदर भी लिखा रहता है, और मैनुअल के अंदर है मतलब उसका जो वेबसाइट है राउटर का वेबसाइट में भी वो मैनुअल अवेलेबल रहेगा, वहाँ से भी उसको निकाला जा सकता है, ठीक है ना। तो जो डिफ़ॉल्ट पासवर्ड है उसको रीसेट करना है।
उसके बाद एनाबलिंग द ऑथेंटिकेशन मैकेनिज्म, जैसे कि ऑथेंटिकेशन मैकेनिज्म में W P A, W P A two, W E P कौन से टाइप का जो ऑथेंटिकेशन मैकेनिज्म है वो आप यूज़ करेंगे, वो आप सेट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए आप मैक एड्रेस फिल्टरिंग आप एनेबल कर सकते हैं। मैक एड्रेस फिल्टरिंग एनेबल करने से कोई भी मतलब अनट्रस्टेड डिवाइस आपके नेटवर्क को एक्सेस नहीं कर पाएगा। एंड जो यहाँ पे जो चौथा पॉइंट है वो सेम ही है, एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड आप लोगों को सेट करना है अपने वाईफाई नेटवर्क के लिए। और यहाँ पे फायरवॉल जो है, फायरवॉल एक बड़े एंटरप्राइजेस में ये एप्लीकेबल है, लेकिन आपके घर के नेटवर्क में फायरवॉल को इम्प्लीमेंट करना उतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है, लेकिन फिर भी एक फायरवॉल अगर आप सेट कर सकते हैं तो भी आपका जो डेटा है वो काफ़ी ज़्यादा प्रोटेक्टेड रहेगा। ओके, तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं I triple E eight zero two dot eleven W जो है, ये जो अमेंडमेंट है, ये 2009 में ये अमेंडमेंट आया है। तो डी ऑथेंटिकेशन जो है, डी ऑथेंटिकेशन को प्रिवेंट करने के लिए, डी ऑथेंटिकेशन को रोकने के लिए जिसको इम्प्लीमेंट अगर आप करेंगे आपके राउटर में, तो वो डी ऑथेंटिकेशन तो एकदम ही जो हैकर है वो कभी भी कर ही नहीं पाएगा वो, क्योंकि वो अलाउड ही नहीं है, वो पॉसिबल ही नहीं है वहाँ पे, ठीक है ना। WPA2 जो है उसमें पहले फ्लॉज थे, तो यहाँ पे ये जो अमेंडमेंट आया है इसके आने के बाद जो प्रोटेक्टेड मैनेजमेंट, मतलब जो नेटवर्क को जो वाईफाई डिवाइसेस का जो कनेक्शन है उसको मैनेज करने के लिए जो भी यहाँ पे पैकेट्स या फिर फ्रेम्स का जो ट्रांजेक्शन होता है एक्सेस पॉइंट एंड डिवाइसेस के बीच में, वो यहाँ पे एनक्रिप्टेड है। एंड इससे पहले वो एनक्रिप्टेड नहीं थे, वो प्लेन पैकेट्स या फिर प्लेन फ्रेम्स ट्रांसफर होते थे, तो उसके अंदर झांकना एंड उसको मैनिपुलेट करना बहुत ही आसान था। लेकिन ये जो अमेंडमेंट आया है इसके बाद वो जो है, वो जो मैनेजमेंट फ्रेम्स हैं वो यहाँ पे एनक्रिप्टेड हैं। तो यहाँ पे देखिए कौन से कौन से फ्रेम्स यहाँ पे आप देख सकते हैं। डिस एसोसिएशन फ्रेम्स है, डी ऑथेंटिकेशन फ्रेम्स है, action frames, block acknowledgement response, ये जो है, हैं ये भी है, चैनल स्विच अनाउंसमेंट, ये जितने सारे हैं ये सारे प्रोटेक्टेड अभी हो गए हैं। तो यहाँ पे डी ऑथेंटिकेशन जैसे कि प्रोटेक्टेड है, उसके उसको कोई हैकर अभी मैनिपुलेट नहीं कर सकता, किसी वो बाहर से नहीं बोल सकता इसको डिस्कनेक्ट करना है, इसको कनेक्ट करना है, तो वो बोलने से भी जो एक्सेस पॉइंट है या फिर जो क्लाइंट डिवाइस है वो उसको एंटरटेन नहीं करेगा, वो उसको भाव नहीं देगा एक्चुअली। इसको कैसे इम्प्लीमेंट किया जा सकता है अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ। ये जो फ़ोन है वो एक वाईफाई नेटवर्क के साथ कनेक्टेड है एंड पीछे जो लैपटॉप है वहाँ से मैं डी ऑथेंटिकेशन पैकेज को इंजेक्ट करूँगा और ये जो फ़ोन है ये देखिए वाईफाई नेटवर्क से डिस्कनेक्ट हो चुका है। तो इसी को बोला जाता है डी ऑथेंटिकेशन। तो इसको रोकने के लिए यहाँ पे जो राउटर है, राउटर के अंदर वाईफाई सेटिंग्स के अंदर I E eight zero two dot eleven W जो है, इसको ये पहले डिसेबल्ड था, नन में सेट किया हुआ था, अभी मैंने रिक्वायर्ड में डाल दिया, मतलब ये एनेबल हो चुका है। अभी मैं वाईफाई को एक बार रिस्टार्ट करूँगा, मतलब डीएक्टिवेट करके एक्टिवेट करेंगे। करने के बाद फिर से जब मेरा जो ये एंड्रॉयड फ़ोन है कनेक्ट हो जाएगा, उसके बाद मैं वापस फिर से जो डी ऑथेंटिकेशन है उसको ट्राई करता हूँ, देखिए क्या होता है। तो अभी देखिए, अभी ये जो फ़ोन है सेम नेटवर्क के साथ कनेक्टेड है एंड अभी जो पीछे का लैपटॉप है वहाँ से मैं फिर से डी ऑथेंटिकेशन पैकेट्स को यहाँ पे मैं इंजेक्ट कर रहा हूँ। यहाँ पे पहले मैंने फाइव सिर्फ पाँच ही पैकेट को इंजेक्ट किया था, यहाँ पे मैंने पचास पैकेट को इंजेक्ट किया है, लेकिन फिर भी यहाँ पे देखिए जो मोबाइल फ़ोन का जो वाईफाई कनेक्शन है वो अनअफेक्टेड है, यहाँ पे कुछ भी नहीं हुआ है उसको, ठीक है। तो ये है प्रोटेक्टेड मैनेजमेंट फ्रेम का कमाल। तो यहाँ पे जो भी मेथड्स मैंने आप लोगों को बताए हैं उनको अगर आप अपने घर के या फिर ऑफिस के नेटवर्क में इम्प्लीमेंट कर देंगे तो उसका जो पासवर्ड है एंड उस नेटवर्क का जो अनऑथराइज एक्सेस है उसको गेन करना बहुत ही मुश्किल होने वाला है किसी के लिए। मैं नहीं बोलूँगा कि इम्पॉसिबल है, ठीक है ना, क्योंकि इंसान के लिए कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है। ये जो प्रिवेंशन मेथड्स हैं या फिर जो अमेंडमेंट है ये इसको भी इंसान ने ही बनाया है एंड जो यहाँ पे जो फ्लॉज हैं या फिर इसके अंदर जो भी चीज़ें हैं वो वो भी इंसान ही ढूंढ के निकालता है, ठीक है। एंड जो रूल्स है या फिर जो भी अमेंडमेंट आता है या फिर जो भी प्रोटेक्शन मैकेनिज्म है वो भी इंसान ही डिज़ाइन करता है। तो इंसान इंसान डिज़ाइन करेगा तो उसमें फ्लॉ रहेंगे तो वो ठीक है ना, तो इसलिए वो इम्पॉसिबल नहीं है, कर सकता है, लेकिन वो मुश्किल होने वाला है, बहुत ही मुश्किल होने वाला है। आई होप ये जो जो भी प्रिवेंशन टेक्निक्स मैंने आप लोगों को बताए हैं वो सारा आप लोगों को समझ में आ चुका है। एंड फिर भी आप लोगों का कोई भी कंफ्यूजन है तो आप मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। एंड यहाँ पे जो भी मेथड्स मैंने आप लोगों को बताए हैं मैं उम्मीद करता हूँ उन मेथड्स को आप अपने नेटवर्क में भी प्रोटेक्शन के लिए यूज़ करेंगे। आप सपोर्ट कर सकते हैं मेरे वर्क को इस चैनल को सब्सक्राइब करके एंड एडिशनली आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरे जो सोशल्स हैं वहाँ पे भी। एंड अगर आप एच I D attacks के बारे में जानना चाहते हैं तो अलग अलग माइक्रो कंट्रोलर्स को यूज़ करके कैसे आप अपना खुद का एच I D device बना सकते हैं, अगर वो आप जानना चाहते हैं तो उसके ऊपर मैंने ये जो डेडिकेटेड वीडियो है वो बनाया है, आप ज़रूर उस वीडियो को देखिए। Thank you for watching this video. मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मैं देवाशीष साइनिंग ऑफ।